दोस्तों नमस्कार, मैं मन्नू आपका स्वागत करता हूं crazy for reality में। दोस्तों गोकुल धाम में हो चुकी है एक बड़ी टेंशन की एंट्री जिसका नाम है chintamani. अब सवाल ये पैदा होता है कि क्या ये टेंशन इतनी बड़ी है जितनी कि एपिसोड में दिखाई जा रही है? खैर टेंशन इसलिए होने वाली है कि chintamani को कोई बीमारी नहीं है, लेकिन फिर भी वो डॉक्टर हाथी के कान खाता रहता है, इलाज करो इलाज करो, ट्रीटमेंट करो ट्रीटमेंट करो, मुझे ये हो गया मुझे वो हो गया, और डॉक्टर हाथी से इरिटेट हो चुका है। जब डॉक्टर हाथी को पता चलता है कि वो क्लिनिक में आने वाला है तो ये सुन के वो टेंशन में आ जाता है। अब दोस्तों चूंकि ये शो है इसलिए डॉक्टर हाथी टेंशन में है, वरना रियल लाइफ में ऐसे कई डॉक्टर होते हैं जो मरीज को ना कोई बीमारी होते हुए भी फेक ट्रीटमेंट करके लंबा चौड़ा बिल बना देते हैं। क्या आपको लगता है कि डॉक्टर हाथी को chintamani की इतनी चिंता करने की जरूरत है? अगर डॉक्टर हाथी चाहे तो वो मरीज को किसी दूसरे डॉक्टर को रेफर कर सकता है। वो चाहे तो मरीज की तसल्ली के लिए उसे विटामिन की गोलियां दे सकता है, इंजेक्शन लगा सकता है, जिससे मरीज को तसल्ली हो जाए कि हाँ कुछ ट्रीटमेंट चल रहा है और वो मेंटली तौर पर ठीक हो जाए। खैर दोस्तों इस कैरेक्टर chintamani की शो में जिस तरीके से एंट्री दिखाई गई है, लगता है इस स्टोरी में बहुत कुछ सामने आना बाकी है। अब ये स्टोरी कितनी इंटरेस्टिंग होगी ये आगे देखने पर ही पता चलेगा। खैर आप इस बारे में क्या सोचते हैं अपनी राय comment बॉक्स में जरूर लिखिए और देखते रहिए crazy for reality.